हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Reena masala -A-kitchen में। आज मैं क्विक रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे हम आलू और गोभी से बनाएंगे और ये झटपट बन जाएगी और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। इस सब्जी को मैंने 20 मिनट के अंदर तैयार किया है। इसे मैं जूम करके दिखाती हूँ, ये कितनी लाजवाब दिख रही है। इसे मैंने चावल के लिए बनाया है तो इसमें ग्रेवी आपको थोड़ी ज़्यादा दिखेगी। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी बनाने के लिए। यहाँ मैंने कुछ गोभी के टुकड़े लिए हैं। इसे साफ़ कर कर हल्दी और नमक के पानी में कुछ मिनट के लिए उबाल लिया है। यहाँ मैंने आधे मिनट ही उबाला है और कुछ बॉयल आलू लिए हैं, इसे 4 टुकड़ों में काट लिया है। यहाँ हमने एक टमाटर लिया है, हरे प्याज लिए हैं, कुछ खड़े प्याज लिए हैं, 3 लहसुन की कली और थोड़ी सी अदरक लिया है। आधे हिस्से को हम बारीक कूटेंगे और आधे को हम पेस्ट बनाएंगे और इसमें 2 हरी मिर्च लिया है। सबसे पहले बाउल में थोड़ी सी काली मिर्च और जीरा लेंगे और बाकी के अदरक और लहसुन डाल देंगे और बाकी को हम बारीक कूट लेंगे। तड़के में हमने सूखी मिर्च, जीरा, लौंग, इलायची और बड़ी इलायची लिया है और 2 तेज़पत्ता लिया है। इन सब की क्वांटिटी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सबसे पहले हम कुकर में थोड़ी सी सरसों तेल डालेंगे, फिर इसमें हम साबुत गरम मसाले का तड़का लगाएंगे। तड़का चटकने के बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। अब इसमें हम हरी प्याज डालेंगे और इसे 2 मिनट भूनेंगे। प्याज हमारी ब्राउन हो चुकी है। अब इसमें हम गोभी के टुकड़े डालेंगे और इसे हल्का भूनेंगे। सब्जी हमारी ब्राउन हो चुकी है। अब ह-, यहाँ हमने खाने के चम्मच से हल्दी, नमक और मिर्च पाउडर डाला है। ये तीनों एक एक टेबल स्पून है और साथ में तैयार किए हुए मसाले के पेस्ट डालेंगे और इसे हम भूनेंगे। थोड़ी सी पानी डालेंगे हम ताकि मसाले हमारे जले ना। मसाले हमारे भून चुके हैं। मेरी कुकर थोड़ी छोटी है इसलिए मैं वीडियो अच्छे से दिखा नहीं पा रही, मुझे कुकर को थोड़ा टेढ़ा करना पड़ रहा है। अब इसमें हम एक टमाटर को मोटे टुकड़ों में काट लेंगे और इसे में डालकर भूनेंगे। यहाँ मैंने थोड़े से पानी डाला है।
अब इसमें हम उबले हुए आलू के टुकड़े डालेंगे और इसे हम एक दो मिनट भूनेंगे। इसे मैंने लास्ट में डाला है ताकि ये अच्छे से भुन जाए। पहले डाल देते तो ये मैसी हो जाती। यहाँ मैंने स्वाद के अनुसार नमक डाला है और इसे अच्छे से एक मिनट के लिए भूनेंगे। सब्जी हमारी भून चुकी है। अब इसमें हम अंदाज से पानी मिलाएंगे। यहाँ मैं चावल के लिए बना रही हूँ तो मैं थोड़ी ज़्यादा पानी डालूँगी।
यहाँ मैंने लगभग एक ग्लास पानी डाला है।
अब इसे हम कवर करके सीटी आने के पहले बंद कर देंगे। हम इसमें सीटी नहीं लगाएंगे। जैसे ही सीटी आएगी वैसे ही उसके पहले ही हम कुकर को बंद कर देंगे। लीजिए, तैयार है हमारी aalu gobhi ki sabji. इस सब्ज़ी को बनाने में मुझे 20 मिनट से कम टाइम लगे हैं। ये जल्दी बन जाती है। गोभी हमारी पक चुकी है। इसे थोड़े हम ठंडा होने देते हैं, फिर सर्व करके दिखाते हैं। ठंडी होने के बाद ये थोड़ी गाढ़ी हो जाती है। ये देखिए हमारी सब्जी की लुक कितनी उभर कर आई है। तो चलिए हम इसे सर्व करते हैं। हरे प्याज डालकर सब्जी का टेस्ट काफ़ी अच्छा लगता है। अगर आपके पास हरी प्याज हो तो ज़रूर डालें। यहाँ मैंने प्याज के रिंग से इसे गार्निश किया है। लीजिए, तैयार है हमारी क्विक रेसिपी aalu gobhi ki sabji. अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। मेरे चैनल पर नए आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you.